सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल Tanveer Engineer.
अभी दोस्तों जैसा आप लोगों ने स्टार्टिंग में इंट्रो देखा, आज मैं आप लोगों को ऐसा बनाना सिखाऊंगा।
सबसे पहले आप लोगों को दोस्तों अपने फ़ोन की एक स्क्रीन रिकॉर्ड करके एक छोटी सी क्लिप बनानी पड़ेगी अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए। तो दोस्तों जहां पे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, अब यहां से आप लोग को सब्सक्राइब कर लेना है। देखो दोस्तों जैसे मैंने सब्सक्राइब किया अभी, आपको दोस्तों बस यह इतना सा काम करना है। अब दोस्तों आपको अपने फोन में Kinemaster एप्लीकेशन को खोल लेना है। दोस्तों हमारी Kinemaster एप्लीकेशन खुल चुकी है। अब दोस्तों आपको ऑरेंज कलर का जो सर्किल है बीच में बड़े वाला, जिसके बीच में प्लस का सिंबल है, इस पे क्लिक करके यहाँ से आपको फाइल ले लेनी है सोलह रेशम नौ वाली। अब दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को जो मीडिया लिखा हुआ है इस पे ऊपर क्लिक कर देना है मीडिया के ऑप्शन पे, और यहाँ से सबसे पहले नंबर का जो बॉक्स है बैकग्राउंड वाला, इस पे क्लिक करके यहाँ से आपको ब्लैक कलर पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों देखो नीचे की साइड में आ चुका। अब दोस्तों देखो ये है चार सेकंड का, अब इसको दस सेकंड का कर लेते हैं क्योंकि हम दस सेकंड का बेल इंट्रो बनाना चाहते हैं। तो दोस्तों देखो हमने दस सेकंड ले लिया। अब दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, लेयर पे जाके क्लिक करना है और ऊपर मीडिया का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करके आपने जो स्क्रीन रिकॉर्ड की थी अपने YouTube channel को सब्सक्राइब करते हुए उस वाली फाइल को निकाल लेना है आप लोगों को। तो दोस्तों देखो ये हमारी फाइल निकल चुकी, ये रही हमारी फाइल, ये है। अब दोस्तों आपको क्या काम करना है, पहले इस फाइल को प्ले करके देख लेना है। इस फाइल की हम वॉल्यूम ऑफ कर देते हैं, प्ले करके देख लेते हैं इसको। तो दोस्तों देखो प्ले करने पे इस तरीके से आ, अब हुआ है ये सब्सक्राइब। हमें क्या कर लेना है दोस्तों, इसको काट लेना है आगे से क्योंकि बहुत ही ज्यादा लेट ये सब्सक्राइब कर रहा है। तो दोस्तों काटेंगे कैसे, जो नीचे लेयर है ना ये वीडियो वाली, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर कैंची का जो निशान आ रहा है इस पे, अब इस पे क्लिक कर देना है ऊपर।
Trim to left for play head पे। अब दोस्तों देखो ये कट गई। अब दोस्तों इसको क्या करना है, आपको आगे को कर देना है इसको खिसका के इस तरीके से। अब दोस्तों आप लोगों को क्या करना है दोस्तों, एक मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है फोन के आ, फ्रेम का, आपको वहां से जाके डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करोगे जैसे ही लिंक पे ऑटोमेटिक वो खुल जाएगा गूगल में, वहां से वो डाउनलोड हो जाएगा डायरेक्ट। तो दोस्तों मैं उस फ्रेम को निकाल लेता हूँ, लेयर पे क्लिक करके, मीडिया पे क्लिक करके, और मैंने डाउनलोड किया था तो डाउनलोड वाली फाइलें कहाँ पे है हमारी, इधर। अब दोस्तों देखो ये है हमारा फ्रेम, ये रहा हमारा फ्रेम। अब फ्रेम पे क्लिक करके इसको ऐसे बड़ा कर लेना है आप लोगों को, ऐसे बड़ा कर लेना है और इसको सेट बैठा लेना है एकदम। ये दोस्तों हमारा देखो सेट हो चुका फोन। और दोस्तों जो फ्रेम है ना, इसका लेयर है नीचे, इस पे क्लिक करके इसको भी बड़ा कर लेना है दस सेकंड का। अब दोस्तों हम देखो इसको प्ले करके देखते हैं एक बार। तो दोस्तों देखो ये प्ले हो गया। अब देखो अब सब्सक्राइब हुआ। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इस पे हाथ का निशान लगाना है जो सब्सक्राइब करता है। उसके लिए भी दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जाके डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करते ही डाउनलोड हो जाएगी खुद फाइल। तो मैं उस फाइल को निकाल लेता हूँ, लेयर पे क्लिक करके दोस्तों, मीडिया पे क्लिक करके और डाउनलोड की हुई मैंने, तो ये है हमारी फाइल हाथ वाली। अब दोस्तों एक ग्रीन इफेक्ट है दोस्तों, अब क्या करना है, इस ग्रीन पे नीचे लेयर पे क्लिक करके क्रोम पे, क्रोम की पे जाके इसको कलर को हटा देना है। देखो दोस्तों बैकग्राउंड का जो कलर है हमारा वो हट चुका, ये रहा, ये हट चुका। दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, इस हाथ को सेट कर लेना है थोड़ा, ताकि ये अच्छा सा लगे, क्योंकि कटा कटा सा हो रहा है नीचे की साइड से। इसको थोड़ा बड़ा करके इस तरीके से आपको सेट कर लेना है और फिंगर को सब्सक्राइब के ऊपर लाके टच कर देना है इस तरीके से। अब दोस्तों देखो हम इसको प्ले करके देखते हैं। अब वीडियो को प्ले करने के बाद ये किस तरीके की वीडियो नजर आती है। तो दोस्तों देखो अब प्ले हो गई ये।
दोस्तों देखो ये आपके सामने अभी हमारी फिंगर ने इसको सब्सक्राइब किया। अब दोस्तों क्या करना है आपको, जो लेयर है नीचे एक्स्ट्रा है ये लेयर, इसको काट देना है आगे से, वरना वो हाथ दोबारा से फिर आ जाएगा। अब दोस्तों इसको मैं फुल स्क्रीन पे आप लोगों को प्ले करके दिखा देता हूँ, फुल स्क्रीन पे किस तरीके से दिखाई देगी। तो दोस्तों आप लोगों ने अभी देख लिया दोस्तों फुल स्क्रीन पे किस तरीके से नजर आती है। अगर दोस्तों ये आपको बैकग्राउंड में ब्लैक कलर पसंद नहीं है, आप इसको भी चेंज कर सकते हो यहाँ पे जाके, और जैसे मैंने लिया ये वाला कलर, अब बैकग्राउंड में दोस्तों हमारा देखो ये कलर हो गया इस टाइप का। अगर आप चाहो दोस्तों कोई सा भी कलर आप बैकग्राउंड में लगा सकते हो। अभी दोस्तों मैंने येलो कलर लिया, देखो दोस्तों अब येलो कलर में मैं आप लोगों को थोड़ा प्ले करके दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों इस तरीके का दोस्तों आप लोग बेल इंट्रो बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हो और मैंने आप लोगों को बड़ी आसानी से ये समझाया।
अगर दोस्तों आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।